दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे चैनल EXAMSABHA में। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि ब्रिटिश काल में जितने भी इंपॉर्टेंट पत्रिकाओं का संपादन हुआ या जर्नल का संपादन हुआ, तो किस वर्ष हुआ, कहाँ पे प्रकाशित हुआ, या फिर उसका संस्थापक या संपादक कौन था, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे। तो क्योंकि ये परीक्षा के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण होता है, कई बार आपसे परीक्षाओं में किसी पर्टिकुलर पत्रिका को लेकर के प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, तो उस समय आपको परेशानी न हो, उस लिहाज से इसको हम बनाने का प्रयास किया है। तो बंगाल गजट जो है आपका 1780 में कलकत्ता में प्रकाशित किया गया था और इसको प्रकाशित करने वाले व्यक्ति का नाम था जेम्स ऑगस्टस हिक्की। संवाद कौमुदी जो कि बंगाली की एक साप्ताहिक पत्रिका थी, 1821 में इसको प्रकाशित किया गया था राजा राम मोहन राय के द्वारा। मीरात उल अकबर जो कि फारसी में सबसे पहले लिखा गया था, तो फारसी में सबसे पहली पत्रिका जो है 1822 कोलकाता में प्रकाशित किया गया था, यह भी राजा राम मोहन राय के द्वारा प्रकाशित किया गया था। बंगादूत चार भाषाओं में अंग्रेजी, बंगाली, फारसी और हिंदी में साप्ताहिक पत्रिका थी जो कि 1822 में कोलकाता में प्रकाशित होती थी और राजा राम मोहन राय और द्वारकानाथ ठाकुर के द्वारा इसको प्रकाशित किया जाता था। उद्दंड मार्तंड सब जानते हैं इसको, काफ़ी चर्चित पत्रिका थी, हिंदी का प्रथम समाचार पत्र भी इसको माना जाता है। कई बार आपसे परीक्षा में पूछता है कि हिंदी का पहला समाचार पत्र कौन सा था, तो उद्दंड मार्तंड आता है और ये 1826 में कोलकाता से प्रकाशित होना शुरू हुआ था और जुगल किशोर शुक्ल जो थे इसके प्रकाशन प्रकाशक थे, ठीक है, उनके द्वारा प्रकाशित किया गया था। बॉम्बे टाइम्स 1861 के बाद इसे टाइम्स ऑफ इंडिया बना दिया गया। तो ये सबसे पहले जो है सन 1838 में बॉम्बे टाइम्स के नाम से बम्बई में प्रकाशित हुआ था और रॉबर्ट नाइट और थॉमस बेनेट ने इसको सबसे पहले प्रकाशित किया था और ये इसके पहले प्रकाशक थे। और जैसा कि मैंने बता दिया कि टाइम्स ऑफ इंडिया जो कि आज की भी पत्रिका है, आज का पेपर है, तो उसका नाम बदल करके 1861 में बदला गया था। राष्ट्र गोफ्तार एक गुजराती पाक्षिक थी। पाक्षिक का मतलब क्या हुआ कि महीने में दो पक्ष होते हैं ना, तो हिंदी के हिसाब से देखा जाए तो दो पक्ष होते हैं, तो पाक्षिक पत्रिका थी, मतलब एक पक्ष में एक बार छपती थी। राष्ट्र गुफ्तार, इसको दादा भाई नौरोजी जो कि गुजरात के ही थे, तो वो गुजराती में इसको छापते थे, 1851 में छापा गया था। हिंदू पैट्रियट की अगर बात किया जाए तो 1853 में कलकत्ता में गिरीश चंद्र घोष के द्वारा प्रकाशित किया गया था। सोम प्रकाश अठारह सौ अट्ठावन कलकत्ता, और इसको द्वारकानाथ विद्याभूषण के द्वारा प्रकाशित किया गया था। भारतीय आईना अठारह सौ बासठ में कलकत्ता में देवेंद्रनाथ टैगोर और एन एन सेन के द्वारा प्रकाशित किया गया था। बंगाली एक पत्रिका है इस और अमृता अमृत बाजार पत्रिका जो कि पहला स्थानीय भाषा का पत्रिका था, तो अठारह सौ बासठ में कलकत्ता में इसको प्रकाशित किया गया था। गिरीश चंद्र घोष अठारह सौ एटीन सेवेंटी नाइन में एस एन बैनर्जी के अधिकार कर लिया गया था, तो गिरीश चंद्र घोष के द्वारा सबसे पहले बंगाली पत्रिका को संपादित किया गया था, प्रकाशित किया गया था। राष्ट्रीय पेपर की बात किया जाए तो अठारह सौ पैंसठ में कलकत्ता के कलकत्ता से प्रकाशित हुआ था और इसको प्रकाशित करने वाले व्यक्ति का नाम था देवेंद्रनाथ टैगोर। ध्यान रखिएगा कि देवेंद्रनाथ टैगोर दो जगह हैं, अठारह सौ बासठ में, अठारह सौ पैंसठ में भारतीय आईना और राष्ट्रीय पेपर। कभी कभी आपसे इतना भी पूछ सकता है।
अमृत बाजार पत्रिका का हमने यहाँ पे चर्चा की, शुरुआत में बंगाली, बाद में अंग्रेजी का दैनिक हो गया था। 1868 में जेसोर जिला से प्रकाशित होता था। शिशिर कुमार घोष और मोतीलाल घोष ये दो व्यक्ति थे जिनके द्वारा प्रकाशित किया जाता था। बंग दर्शन जो है आपका 1873 कलकत्ता से प्रकाशित हुआ था और बंकिम चंद्र चटर्जी इसको प्रकाशित करते थे। स्टेट्समैन की बात करें तो 1875 से कलकत्ता में प्रकाशित होता था, रॉबर्ट नाइट इसको प्रकाशित करने वाले थे। हिंदू की बात करें जो आज के डेट में द हिंदू के नाम से जाना जाता है, तो 1878 मद्रास से इसकी शुरुआत की गई थी। मद्रास आप जानते हो कि साउथ इंडिया में आता है और ये साउथ इंडिया से शुरुआत की गई थी, किसके द्वारा वो भी ध्यान रखिएगा। जी एस अय्यर, वीराघव वीराघवचारी और सुब्बा राव पंडित, इन दोनों के द्वारा हिंदू पत्रिका का शुरुआत किया गया था 1878 में मद्रास से। ट्रिब्यून की बात करें तो 1881 में लाहौर से शुरुआत की गई थी और दयाल सिंह मजीतिया के द्वारा शुरुआत की गई थी। सुधारक जो है आपका गोपाल गणेश अगरकर के द्वारा, जी जी अगर अगरकर, ठीक है, हिंदुस्तानी और एडवोकेट जीपी वर्मा के द्वारा प्रकाशित हुआ था। केसरी पत्रिका जो है ये मराठी दैनिक और मराठा पत्रिका जो कि अंग्रेजी दैनिक है, आप इनके बारे में, इसके बारे में बहुत से ठीक ठाक जानते होंगे क्योंकि मैंने इसका अलग से वीडियो बनाया था तिलक के बारे में, तो उसी मैंने इस बात को जिक्र किया था। 1881 से बम्बई से इसको प्रकाशन शुरू हुआ था। इसमें कौन कौन शामिल था? तिलक शामिल थे, चिपलू चिपलूनकर और अगरकर, ठीक है। अगरकर कौन था? गोपाल गणेश अगरकर, जी जी अगरकर, और तिलक तो आप सभी जानते हो, और चिपलूनकर साहब थे। इन तीनों लोगों ने मिलकर के शुरुआत की थी केसरी और मराठा पत्रिकाओं की। स्वदेश मित्रण की बात किया जाए तो मद्रास से शुरुआत हुई थी, जी एस अय्यर साहब ने शुरुआत की थी। परिदर्शक जो कि एक साप्ताहिक पत्रिका है, बिपिन चंद्र पाल के द्वारा किया गया था। युगांतर जो है आपका 1906 में बंगाल के से प्रकाशित हुआ था। युगांतर कई बार आपसे परीक्षा में पूछता है, तो बारिंद्रनाथ घोष और भूपेंद्रनाथ दत्ता इनके द्वारा शुरुआत की गई थी। संध्या की अगर बात करें, संध्या एक पत्रिका का नाम है, इसको 1906 में बंगाल से प्रकाशित करना शुरू किया गया था और ब्राह्मण बंधव उपाध्याय उनके द्वारा शुरू किया गया था। भारतीय समाज शास्त्री ये आपका लंदन से प्रकाशित हुआ था श्यामजी कृष्ण वर्मा के द्वारा। वंदे मातरम पल्ली जगह है, जगह का नाम है, और मैडम भीकाजी कामा के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। वंदे वंदे मातरम पत्रिका का नाम है यहाँ पे। फ्री हिंदुस्तान की बात करें तो वैंकूवर जो कि आपका जगह है वहाँ से प्रकाशित हुआ था, किसके द्वारा? तारकनाथ दास के द्वारा। गदर जो है आपका सैन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी के द्वारा किया गया था, एक गदर पार्टी बनी थी, ठीक है। और तलवार जो है आपका बर्लिन में वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय के द्वारा शुरुआत की गई थी। बम्बई क्रोनिकल एक दैनिक पत्रिका थी, उन्नीस सौ एक तेरह से स्टार्ट किया गया था बम्बई से। बम्बई क्रोनिकल आपको इतना परेशान नहीं होना चाहिए क्योंकि वो स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि आपका बम्बई से होगा। फिरोज शाह मेहता और बीजी हॉर्नीमान इनके द्वारा शुरुआत की गई थी। हिंदुस्तान टाइम्स, यहाँ पे देखो बहुत सी चीज़ें मिले, Times of India, Hindustan Times, ये सब पुराने ज़माने के, द हिंदू हो गया। तो हिंदुस्तान टाइम्स 1920 में दिल्ली से शुरुआत की गई थी। अकाली दल के आंदोलन के एक भाग के रूप में के एम पन्निकल पन्निकर साहब थे, तो उनके द्वारा हिंदुस्तान टाइम्स का शुरुआत की गई थी। यह पत्रिका आज भी देखने को मिलती है। नेता अंग्रेजी में प्रकाशित किया गया था मदन मोहन मालवीय के द्वारा। बहिष्कृत भारत 1927 में बी आर अंबेडकर के द्वारा प्रकाशित किया गया।
कुड़ी अरासु तमिल में प्रकाशित किया गया था 1910 में। ई वी रामास्वामी नायकर पेरियार और एस एस मिराजकर के एन जोगलेकर इनके द्वारा प्रकाशित शुरू किया गया था कुड़ी अरासु, जो कि तमिल भाषा में होती थी, 1910 से शुरुआत की गई थी। बंदी जीवन बंगाल में सरचिंद्र सान्याल के द्वारा, एस सान्याल के द्वारा इसको प्रकाशित करना शुरू किया गया था। नेशनल हेराल्ड जो है, ठीक है, 1938 में दिल्ली में शुरुआत किया गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। आपने नेशनल हेराल्ड जो है आपका ये जो पत्रिका है इसके बारे में विवाद सुना होगा कि इसमें कई मुद्दों पर राहुल गांधी और उनकी माताजी सोनिया गांधी की में केस चल रहा है। तो ये पुराने ज़माने का पत्रिका है जो कि उन्नीस सौ अड़तीस में जवाहरलाल नेहरू के द्वारा शुरुआत किया गया था और उस पर भी अभी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष का ही जो दबदबा बना रहता है। तबजीन उल अखलाक जो कि एक पत्रिका है अठारह सौ इकहत्तर में शुरुआत की गई थी और सर सैयद अहमद खान के द्वारा शुरुआत की गई थी। केसरी मराठी डेली अखबार पत्रिका जो है आपका 1888 में बाल गंगाधर तिलक के द्वारा किया गया था। कॉमरेड, ठीक है, तो डियर कॉमरेड आप इसमें मूवी बनी है, तो कॉमरेड जो है साप्ताहिक अंग्रेजी अखबार था। कॉमरेड का मतलब होता है कि जो कि वीरतापूर्वक साहस साहसपूर्वक अपने अधिकारों को मांगता है। तो अठारह सौ उन्नीस सौ ग्यारह में मौलाना मोहम्मद अली के द्वारा शुरुआत किया गया था। अल बलघ और अल हिलाल दोनों उर्दू साप्ताहिक समाचार पत्र थे और 1912 में शुरुआत किया गया था अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा। प्रताप की बात करें तो हिंदी अखबार है ये, 1913 से शुरुआत की गई है और गणेश शंकर विद्यार्थी जी इसके प्रकाशक हैं। इंडिपेंडेंट न्यूज़पेपर उन्नीस सौ उन्नीस से शुरुआत की गई थी मोतीलाल नेहरू के द्वारा, ठीक है। चंद्रमा नायक जो कि मराठी साप्ताहिक पत्रिका है उन्नीस सौ बीस में शुरुआत की गई थी बी आर अंबेडकर के द्वारा। यंग इंडिया जो है आपका साप्ताहिक जर्नल है उन्नीस सौ उन्नीस में शुरुआत की गई थी एम के गांधी के द्वारा। एम के गांधी कौन है? मोहनदास करमचंद गांधी, अर्थात महात्मा गांधी राष्ट्रपिता। नवजीवन जो है आपका उन्नीस सौ उनतीस से शुरुआत की गई थी एम के गांधी के द्वारा ही, ठीक है, ये बातें आप ध्यान रखेंगे। हरिजन एक साप्ताहिक जर्नल था जिसको एम के गांधी के द्वारा ही, मोहनदास करमचंद गांधी के द्वारा ही 1931 से प्रकाशित किया जाता है। कभी-कभी आपसे पूछ सकता है कि महात्मा गांधी के यंग इंडिया, नवजीवन और हरिजन में से सबसे पहले कौन रिलीज किया गया था, या फिर उसको कालाक्रम में व्यवस्थित कीजिए, तो ऐसे प्रश्नों में आपको यहाँ पे ध्यान देना होगा। हिंदुस्तान दैनिक आपका 1936 से मदन मोहन मालवीय के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। तो फिलहाल इस वीडियो में हमने जो इंपॉर्टेंट थे आपके पत्र पत्रिकाएँ जो कि अंग्रेजों के समय में काफ़ी फेमस थे, उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस करने का प्रयास किया। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।